थेरो कोई ज़रूरत ने पुलिस को मेरे दर्माजे पर बुलाने की मगर बड़े भाई यह रवी मैं अभी तक मारा नहीं हूं घर की छोटी मोटी उल्जने मैं खुद सुल जा सकता हूं सापके इने ढटी आप दीकाब डटी है हारी चोटी मलकी चोड मरान चोरी धरा है बाकी का रुपए है क्रिष्णा क्या आपने ना когда मैं पुछा हूं कि बाकी के रुपए है сум यह आप पूछे रहे हैं साब जी अपने कृष्णा से जो कृष्णा गलत यहर इंसान से होती है तुम मुझे सही सही बता दो कि कहने तुमने कहां बेचे मैं तुम्हें कुछ नहीं करूंगा अब कहने के लिए बाकी ही क्या है साब जी एक चुटा सा सवाल पूछ के आपने बहुत कुछ कह धिया साब जी घिश्णा बात को आगे पागे बढ़ा चुकी है साब जी अब तो आप पुलिस को ही बुलाई एस है उज़े घुटे की तरह मार मार के हम से पूछेगी ना हम त को हो मुझे साब जी इसी साब जी की इजट आज तुमने मिट्टी में मिला थी क्या कुछ नहीं किया थे मैंने तुम्हारे लिए उसका मुझे तुमने ये बतला दिया अरे बैयो या जोती जिस दिन मेरी फैक्टरी जलकर राख हो गई थी और मैं बर्बाद हो गया था मुझे उतना दुख नहीं हुआ था कृष्णा जितना आज युआ जब तुमने इस घर में चोरी किया है सापची बच्पन में जब हमारे माबाप मर गए थे न खौर मनात हो गए थे न तब भी हमें इतना दुख नहीं हुआ था जितना दुख हमें आज हुआ है जब आपने हमें चोर कहा सापची आपने हमें चोर कैसे कहा साप ची और ज्यादा सफाई देने की जरूत नहीं है दूरो जाओ मेरी नजरों से दूरो जाओ निकल जा इस घर से अरे इस घर से ही क्या इस गाउ को ही छोड़कर चले जाएंगे हरे मुझ जनात का क्या है काट लेंगे अपनी जिन्दगी कहीं भी इतने साल इस घर में बेफिक्री से ये समझ कर काट लिए कि साप जी का हाथ है हमारे सर पर हमको क्या है परवा किसी बात की मगर नहीं अब हम जान गए कि इस दुनिया में अनात का कोई नहीं होता हम जा रहे है साप जी और इस घर में कभी नहीं आएंगे अभी निकल जा तुबारा इस घर की डेलीज में कदम भी रखा तो मेरा मरा हुआ मुझ देगे गा तू आरे नाई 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 मुझ नौकर के लिए अपने दिल को दुख देने की कोई जरूत नहीं मैं कदम में रखूगा याँ पर